Dosto ish video maine मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने कंप्यूटर या Laptop में virus kaise delete kare. चलिए मैं आपको बताता हूं, बहुत ही ईजी है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने कीबोर्ड में विंडो प्लस आर बटन दबाइए, फिर यहाँ पर रन कमांड ओपन हो जाएगा। अब इसमें आपको सर्च करना है टी ई एम पी, टेम्प लिखकर आपको ओके कर देना है। फिर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब आपके सामने ये फोल्डर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ये जो फाइल्स हैं ये आपके काम की नहीं है, तो इन सबको आप डिलीट कर दीजिए। सबको एक ही बार में सेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल ए दबाइए, सब फाइल सेलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद कंट्रोल डी दबा दीजिए। जैसे आप कंट्रोल डी दबाएंगे तो यहाँ पर ये डिलीट होने लग जाएगा। या फिर आप क्या कीजिए, कहीं भी माउस का कर्सर रखकर माउस का राइट बटन दबाइए, फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा डिलीट का, यहाँ डिलीट पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर जो चीज़ें स्किप करने को बोलेगा उसको स्किप कर दीजिएगा, और जो फाइल डिलीट हो रहा है उसको डिलीट हो जाने दीजिए, जो डिलीट ना हो उसको स्किप कर दीजिएगा। ओके, ज़बरदस्ती मत कीजिएगा। तो ये डिलीट हो गया, बाकी कुछ फाइल्स बचे रह गए हैं क्योंकि ये अभी रनिंग मोड में है। अब इसके बाद आपको फिर से विंडो प्लस आर बटन दबाना है। इस बार आपको सर्च करना है परसेंट। परसेंट लिखने के लिए आपको शिफ्ट बटन दबाना है और फाइव दबा देना है। फाइव जहाँ पर लिखा है उस पर देखिए आपको परसेंट का आइकन दिखेगा, तो ये लिख दीजिए, फिर लिख दीजिए टी ई एम पी, इसके बाद फिर से परसेंट लगा दीजिए, इसके बाद फिर से ओके कर दीजिए। अब आपके सामने फिर से एक फोल्डर ओपन हो जाएगा। यहाँ देखिए आपको बहुत सारे अननेसेसरी फाइल्स दिख रहे हैं, इन सबको भी आप कंट्रोल ए करके सेलेक्ट कर लीजिए, फिर माउस का राइट बटन दबाइए, फिर यहाँ डिलीट के ऑप्शन पर क्लिक कीजिए और इन सबको डिलीट कर दीजिए। जो डिलीट नहीं हो रहा उसको स्किप करते चले जाइएगा। तो अभी देखिए यहाँ पर कुछ फाइल्स बचे रह चुके हैं, ये अभी रनिंग मोड में, इसको हम नहीं डिलीट करेंगे। इसके बाद आपको फिर से लास्ट बार विंडो प्लस आर बटन दबाना है। अब इसमें आपको लिखना है prefetch, P R E F E T C H. इसके बाद एंटर बटन दबा दीजिए या फिर ओके कर दीजिए। अब यहाँ पर बताएगा you don't currently have permission to access this folder, तो यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिएगा। फिर यहाँ पर आपके ये सभी फाइल्स आ जाएंगे। देखिए कितने सारे अननेसेसरी फाइल्स हैं, हो सकता है इसमें virus भी हो, तो आपको कंट्रोल ए करके सबको सेलेक्ट कर देना है, फिर यहाँ से इसको डिलीट कर देना है। तो अभी आप देख सकते हैं ये सब फाइल डिलीट हो गया है, ये हमारे काम का नहीं था, इसको हमने डिलीट कर दिया। इसके बाद आपको क्या करना है, रिसाइकिल बिन में आ जाना है। तो यहाँ हम लोग रिसाइकिल बिन में आ जाते हैं। अब देखिए जितने भी फाइल्स हमने डिलीट किए हैं वो सब रिसाइकिल बिन में आ गया है। तो यहाँ से भी इसको डिलीट कर दीजिए, कंट्रोल ए करके सेलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद कंट्रोल डी कर दीजिए, फिर यहाँ से यस कर दीजिए, सभी फाइल्स यहाँ से डिलीट हो जाएंगे। तो इस प्रकार से आप अपने कंप्यूटर या Laptop se virus को डिलीट कर सकते हैं। और आप चाहें तो अपने Laptop को virus से प्रोटेक्ट करने के लिए अपने Laptop को हमेशा अपडेट रखिए और एंटीवायरस भी यूज़ कर सकते हैं। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।